न्हुस्कात दोस्तों मेरे ना मेरे दुदारा आप देख रहे हो एक्सेंजेशन सॉप्ट्वेर यह जो सेट का PCV आप देख रहे हो यह लाभा का P1 का मोडल का PCV है जो के हैंग इन लोगों पर आया था इसको फ्लैज भी किया लेकिन फोन अंने ऊलहा था 2-3 फ्रेमार वर्शन होता इसका दो तेन बर्शन भी चडरा जया लेकिन फोन ने हो रहा है अभी इसका event에 इसी को चेक करेंगे क्या दिक्कत हैम Beautiful चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए वीडियो पसंद आए तो लाइक कोमेंट शेयर करिए देखते रहिए कि कैसे काम करता है अच्छाइब कि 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 अच्छाइब क देखे एमसे में प्रोब्लेम दिखा रहा है यह डिवाइस लाइफ टाइम यूजड हो गया अभी इसको रिप्यार करेंगे हम लोग झाल अभी गयार करेंगे हम लोग कि अब अबड़ कि अबड़ पर भूप है झाल झाल देखिए हमारा backup dump complete हो गया अभी इसमें EMC का details भी दिखा रहा है और फ्रेम और वार्शन भी दिखा रहा है अभी फाइनल लेट करेंगे और उसके बाद EMC को री कनेक्ट करके एक युनिवर्सल फ्रमेट करेंगे देखिए झाल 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 जो एरो रहा था हमारा EMC में वो अल्लेडी सॉल्फ हो गया अज फून का डंप रोम वान रोम टॉर रोम थिरी का डंप राइड हो रहा है साथ में बूट कॉन्फिगरेशन भी राइड हो रहा है इसके बाद पर्टिशन जब आ जाएगा उसके बाद हम लोग फ्लाश फाइल डालेंगे फो इल्म से में इल्म से में इसके लिए फ्रेम और पर्टिशन आ गया क्यूंकि हमने दो जीवी का रोम वान बैकप लिया था इसके लिए फ्रेम और बैकप लिए फ्रेम और पर्टिशन आ गया अब यह अब लोगों को फ्रेक्टिश फ्रेम डालना पड़ेगा राइट बाइफ फ्रेंटर में चाहिए अब अब आए वीडियो पर बने रही है अब देखिए फ्रेक्टिश फ्रेम डाइट डान हो गया इन्फोर्मेशन में फ्रेमर वर्शिन भी देखा रहा है ठीक है साथ में पार्टिशन भी ओके दिखा रहा है कोई भी एरर नहीं है अभी EMC को हम लोग रिबॉल करके फोन में डालेंगे अभी EMC झाल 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 झाल